बच्चों, ये वीडियो मैं पार्ट वाइज बना रहा हूँ। यदि आपको इस चैप्टर के सारे वीडियोस पार्ट वन से लास्ट पार्ट तक देखने हैं तो आप प्लेलिस्ट देख सकते हैं। प्लेलिस्ट देखने के लिए वीडियो के नीचे यहाँ क्लिक करें, आपको होम वीडियो प्लेलिस्ट दिखेगा। अब आप यहाँ क्लिक करें प्लेलिस्ट बटन पर, तो आपको ये प्लेलिस्ट दिखेगा। यदि आपको और भी प्लेलिस्ट देखने हैं तो आप यहाँ क्लिक करें, उसके बाद आप यहाँ क्लिक करें तो आपको ये सारे प्लेलिस्ट दिख जाएंगे। यहाँ पर बहुत सारे सब्जेक्ट के चैप्टर वाइज प्लेलिस्ट हैं। अब आपको जो चैप्टर पढ़ना है वहां क्लिक करें तो आपको पूरा वीडियो मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं, आपको यहाँ पूरा वीडियो मौजूद है और आप इसे पढ़ सकते हैं।
यह वीडियो विज्ञान क्लास टेन अध्याय दस प्रकाश परावर्तन तथा अपवर्तन का नेक्स्ट पार्ट है। तो इसके पहले के पार्ट को आप जरूर देख लें। तो इसका जो जस्ट पहले का पार्ट है उसमें हम लोगों ने अवतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब को बनना देखा था। हम लोगों ने देखा था कि किस प्रकार से प्रकाश किरणों को अवतल दर्पण पर गुजारा जाता है और जिससे फिर उसका प्रतिबिंब बनता है। ये बहुत अच्छे से मैंने सिखाया है, बिंब क्या होता है, प्रतिबिंब क्या होता है, ठीक इसी प्रकार से आभासी प्रतिबिंब क्या होता है, वास्तविक प्रतिबिंब क्या होता है। तो ये सारा चीज़ हम लोगों ने बहुत अच्छे से डिस्कस किया है। तो यदि आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो फिर शायद आपको यह वीडियो उतना समझ में नहीं आए, लेकिन यहाँ पर हम लोगों को पढ़ना है तो मैं आपको यहाँ समझा रहा हूँ। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि उत्तल दर्पण इस प्रकार से है, तो यह इसका सरफेस है जहाँ पर यहाँ रिफ्लेक्शन हो रहा है, यानी कि परावर्तन हो रहा है। तो यदि हम लोग प्रकाश की किरणों को इस प्रकार से गुजारेंगे तो ये परावर्तित होकर अपने ही साइड, अपने ही ओर यह परावर्तित हो जाता है। यह मैंने आपको बताया था। जैसे कि मान लीजिए ये क्या है, ये दर्पण है, तो इसमें मैंने बताया था कि यह ध्रुव है, यह फोकस है। इस प्रकार से मैंने आपको बहुत अच्छे से समझाया है। तो जब प्रकाश की किरणें इस प्रकार से आती हैं तो ये अपनी ही दिशा में वापस चली जाएंगी, क्योंकि यहाँ प्रकाश का क्या हो रहा है, परावर्तन हो रहा है, और परावर्तन के कारण ये प्रकाश अपनी ही ओर चला जाएगा। तो इस प्रकार से मान लीजिए कि कोई वस्तु यहाँ पर ए बी रखा हुआ है जो कि अनंत पर है, तो हम लोग को यह याद भी रखना है कि यदि वस्तु जो है वह अनंत पर रखा हुआ है तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, उत्तल दर्पण में। इसको बनाने के लिए आप वस्तु को अनंत पर रख देंगे और यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से यहाँ से हम लोग रेस को गुजारेंगे, यानी कि यानी कि किरणों को ले जाएंगे। तो जब किरणें यहाँ पर टकराएंगी तो आप देख सकते हैं ये इस तरीके से वापस अपने ही अपने ही ओर ये परावर्तित हो जा रही हैं, लेकिन इसको काल्पनिक रूप से हम लोग यहाँ पर मिलाते हैं। तो आप देख सकते हैं जो वस्तु अनंत पर रखा है उसका जो प्रतिबिंब है वह कहाँ बनता है, वह फोकस पर बनता है। आप देख सकते हैं इसका जो प्रतिबिंब है वह कहाँ बन रहा है, फोकस पर बन रहा है। यह बहुत ही छोटा है, आभासी है तथा सीधा है। इस प्रकार से आप देख सकते हैं इस प्रति, यह प्रतिबिंब क्या है, प्रतिबिंब यह फोकस पे बनता है, यह बहुत छोटा होता है, आभासी होता है और क्या होता है, सीधा होता है। आभासी कहने का मतलब काल्पनिक होता है। तो ये पहला आपको याद कर लेना है। तो यहाँ पर आपने देखा जो किरण आरेख हम लोगों ने खींचा है उसमें ये मुख्य अक्ष के पैरेलल एक किरण जाती है, तो यह यहाँ एफ पर मिलती हुई प्रतीत होती है। तो मैंने बताया था कि जो मुख्य अक्ष के पैरेलल जो किरण जाती है वह या तो एक्चुअली में कटता है या कटता हुआ प्रतीत होता है। तो यहाँ ये कटता हुआ प्रतीत हो रहा है और ये एफ पर इसका इमेज बन रहा है, यानी कि बिंब का प्रतिबिंब एफ पर बन रहा है। अब जो दूसरा आप देख सकते हैं यह पोजीशन है आपका अनंत तथा पी के बीच, यानी कि ध्रुव के बीच। तो अनंत तथा ध्रुव के बीच यदि पिंड को कहीं भी रखा जाता है, वस्तु को कहीं भी रखा जाता है, तो उसका प्रतिबिंब कहां पर बनेगा और कैसे बनेगा। तो यहां पर अनंत और ध्रुव के बीच इसको रख दिया गया है। सबसे पहले हम लोग यहाँ मुख्य अक्ष के समानांतर एक रेखा को ले जाते हैं, एक किरण को ले जाते हैं। तो आप देख सकते हैं मुख्य अक्ष के समानांतर एक किरण इधर से जा रहा है, तो यह एफ से होता हुआ गुजरेगा, मतलब यह प्रतीत होगा कि एफ से होता हुआ जा रहा है इस प्रकार से। तो यहाँ पर हम लोगों ने इसको बना दिया। दूसरा, दूसरा एक ये किरण इस तरीके से जाएगा जो कि पीछे कहाँ तक लगेगा कि लगेगा कि ये सी से होता हुआ जा रहा है। तो आप देख सकते हैं ये इस तरीके से सी से गया तो वह वापस सी से आता है, तो ये पीछे तो नहीं जाता है लेकिन यहाँ से यहाँ गया और वापस यहाँ से यहाँ आया। अब यहाँ आप देख सकते हैं इन दोनों के बीच ये जहाँ कट रहा है वहीं पर ये क्या बन गया, इमेज बन गया, यानी कि इसका प्रतिबिंब बन गया। तो ये यहाँ पर वास्तविक रूप से नहीं कट रहा है, इसको हम लोग यहाँ पर काल्पनिक रूप से काट रहे हैं, इसलिए यह कैसा प्रतिबिंब बन गया, काल्पनिक। ये पहला हो गया। दूसरा आप देख सकते हैं वस्तु इतना बड़ा है तो ये तो छोटा ही बना, तो ये वस्तु से छोटा। तीसरा आप देख सकते हैं ये सीधा बना, और कहां बना, तो ये P और F के बीच में बना, P और F के बीच में। P और F कहने का मतलब ध्रुव और फोकस के बीच में यह प्रतिबिंब बन रहा है। तो यदि आप इसको समझ रहे हैं, आपको ये याद है, तो आप जब न्यूमेरिकल बनाएंगे, जब इसको सॉल्व करेंगे न्यूमेरिकल्स को, आंकिक प्रश्नों को, तो आप बहुत आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो आपने देखा कि यहाँ पर जो उत्तल दर्पण है उसके द्वारा जो प्रतिबिंब बन रहा है, कहीं भी वस्तु को रखा जाए प्रतिबिंब हमेशा सीधा ही बन रहा है। सीधा मतलब ये इस प्रकार है तो इसका प्रतिबिंब भी इस प्रकार ही हो रहा है। मैंने आपको बहुत अच्छे से पीछे सारी चीजें समझा दी हैं।
तो उत्तल दर्पण में आप देखेंगे कि जो बिंब है उसका प्रतिबिंब हमेशा क्या बन रहा है, सीधा बन रहा है। दूसरा, दूसरा ये, ये कैसा बन रहा है, यह छोटा बन रहा है। तो आप बताइए कि जो साइड मिरर होता है, मान लीजिए कि कोई ट्रक है, ट्रक का जो साइड मिरर है, साइड मिरर में इस प्रकार से ये साइड मिरर होता है, तो इसमें कौन सा दर्पण लगा होता है? तो ये ट्रक के साइड मिरर में उत्तल दर्पण लगा होता है। भला ऐसा क्यों? मान लीजिए ट्रक है, ट्रक के बगल में यहाँ पर उत्तल दर्पण होगा, तो इस उत्तल दर्पण में जो पीछे जो भी चीज दिख रहा है उसका छोटा-छोटा प्रतिबिंब बनेगा, तो इस छोटे से मिरर में बहुत सारा प्रतिबिंब उसको दिख जाएगा, पीछे का सारा क्षेत्र दिख जाएगा। दूसरा, यहाँ पर जो प्रतिबिंब है वह सीधा बनेगा, मतलब यदि यहाँ सीधा मोटरसाइकिल आ रहा है पीछे से तो उसको सीधा ही दिख रहा है, उसको उल्टा ना नहीं दिखना शुरू हो जा रहा है। तीसरा, ये कहीं से भी आ रहा है, बहुत दूर से भी आ रहा है, तब भी उसको सीधा ही उसको प्रतिबिंब दिखेगा। जैसे मैंने बताया था कि अवतल दर्पण में कुछ जगह पर यह सीधा बनेगा, लेकिन बहुत जगह पर क्या होगा, उल्टा बनना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पर अवतल दर्पण नहीं काम करेगा बल्कि उत्तल दर्पण कार्य करेगा। इसलिए ये जो साइड मिरर है वहां पर कैसा दर्पण लगा होता है, वहां पर उत्तल दर्पण लगा होता है। तो इसके बाद का जो वीडियो है वहां से हम लोग चिन्ह परिपाटी शुरू करेंगे और साथ ही साथ कुछ आंकिक प्रश्नों को भी सॉल्व करेंगे। तो ये मैंने छोटा सा वीडियो बनाया क्योंकि सेपरेट करके मैं बना रहा हूँ। तो मैं मिल रहा हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में आंकिक प्रश्नों के साथ। तो उस वीडियो को मिस मत करिए, वहां से जरूर आपको एक प्रश्न एग्जाम में आएगा, जरूर से जरूर। तो आप उस वीडियो को जरूर देखिए। धन्यवाद।